नमस्कार, राधे राधे, जय मिथिला, जय बिहार। मित्र बंधुओं, कैसे हैं आप सभी? मुझे उम्मीद है आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के जो F नाम वाले जातक हैं, इनका आने वाला वर्ष यानी कि 2023 इनके लिए कैसा रहेगा, आने वाले वर्ष में इनके जीवन में क्या-क्या बदलाव होगा, इनको क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, या फिर जीवन में क्या-क्या बदलाव होगा, और भी बहुत बातें हैं जो आपको जाननी चाहिए। वीडियो के लास्ट में आपके आने वाले वर्ष का एक अनोखा टोटका है, तो आपको वो भी सुनना है और उसको आजमाना है, तो आपका आने वाला वक्त बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं आपके प्रेम संबंध यानी कि आपके लव लाइफ के बारे में। मित्रों, प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला वर्ष है वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। साल के शुरुआत में ही आपका प्रेम संबंध थोड़ा बहुत खराब हो जाएगा, क्योंकि साल के शुरुआत में राहु देवता आपके कुंडली के पांचवें घर में विराजमान होंगे और राहु देवता के पांचवें घर में होने से आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा प्रभावित होगा। आप दोनों के बीच में एक समानता की कमी हो जाएगी। राहु देवता के कारण आने वाले वर्ष में अपने प्रेम संबंध के मामलों में आप जो भी फैसला करेंगे वो आपके पक्ष में बिल्कुल भी नहीं होगा। आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका आपकी बातों से सहमत बिल्कुल भी नहीं होंगे और आप दोनों के बीच में विश्वास का डोर भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर होने वाला है, यानी कि आप दोनों एक दूसरे के ऊपर में भरोसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे। लेकिन साल के मध्य में आपका संबंध कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत मजबूत होगा, लेकिन साल के शुरुआत को पार करना आपके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जिनका संबंध साल के शुरुआत में ही टूट जाएगा, समाप्त हो जाएगा। मित्रों, इसके बाद है आपका स्वास्थ्य यानी कि आपका सेहत। तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला वर्ष है वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। पांचवें घर में राहु के होने से अपने स्वास्थ्य के मामलों में आप लापरवाही बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा। अगर आपके सेहत में कहीं कोई परेशानी हो, परेशानी अगर छोटी मोटी भी हो तो उसको आप अनदेखा नहीं कीजिएगा और उसका इलाज आपको अवश्य करवाना है। आने वाले वर्ष में आपको अपने रहन सहन और अपने खान पान के प्रति सावधान होना है। ऐसे वस्तुओं का सेवन आप नहीं कीजिएगा जिन वस्तुओं के सेवन से आपका स्वास्थ्य खराब हो जाता हो। मित्रों, इसके बाद हम लोग बात करते हैं आपके कामकाज, आपके व्यापार के बारे में। तो कामकाज के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला वर्ष है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। आने वाले वर्ष में आपका कामकाज बहुत ज़्यादा आगे बढ़ेगा और कामकाज के माध्यम से आपको मुनाफा, फ़ायदा बहुत ज़्यादा होने वाला है। आपका जो भी कामकाज होगा उसमें आपकी उन्नति कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा होगी।
मित्रों, आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो आने वाले वर्ष में नए काम की शुरुआत करना चाहते होंगे, तो नए काम की शुरुआत आप अवश्य करें, क्योंकि आने वाले वर्ष में अगर आप नए काम की शुरुआत करते हैं तो आपको मुनाफा बहुत ज़्यादा होगा। परंतु साल के अंत में यानी अक्टूबर और नवंबर, ये दो महीना आपके लिए थोड़ा सा खराब रहेगा। इन दो महीनों में आपका कामकाज कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत प्रभावित होगा, तो इस अवधि में आपको सावधान होना है। फिर दिसंबर का महीना आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा और दिसंबर के महीने में आपका जो कामकाज होगा वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा आगे बढ़ेगा। मित्रों, आने वाले वर्ष में अगर आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो आपका पारिवारिक जीवन सामान्य होगा, यानी कि ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। साल के शुरुआत से ही आपको अपने घर परिवार के प्रति बहुत ज़्यादा सोच विचार करना होगा, क्योंकि आपके परिवार वालों के साथ में आपका संबंध साल के शुरुआत से ही थोड़ा बहुत खराब होना शुरू हो जाएगा। शुरुआती तीन महीनों में यानी कि जनवरी, फरवरी और मार्च, ये तीन महीना आपके लिए मिला जुला कर ठीक रहेगा, परंतु इन तीन महीनों के बाद आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा प्रभावित होगा। आपके परिवार में आपके माता-पिता के साथ आपका संबंध कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत खराब हो जाएगा और इस वर्ष में आपके माताजी का स्वास्थ्य भी बहुत ज़्यादा खराब होने वाला है, तो अपने माता-पिता का ध्यान भी आपको रखना चाहिए। तो यही था आपके आने वाले वर्ष का राशिफल। और अब जानते हैं कि आने वाले वर्ष में आपको उपाय क्या करना चाहिए। तो उपाय बहुत ज़्यादा आसान है। आपको प्रत्येक गुरुवार के दिन प्रभु राम की पूजा करनी है और राम चालीसा का पाठ आपको करना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका जो आने वाला वर्ष होगा वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा और कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। दोस्तों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मैं उम्मीद करता हूँ सारी बातें क्लियर हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा, साथ में चैनल को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। वीडियो के नीचे में जय श्री राम आपको कमेंट कर देना है और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हमारी आपकी मुलाकात फिर एक नए वीडियो में होगी, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।